गुर्दे की पथरी यानि किड्नी स्टोन यानि की रीनल कैलकुली यानि की नेफ्रोन लिथियसिस यह एक ऐसी समस्या है जो आज कल बहुत कॉमन हो गई है जिसके गुर्दे में पथरी पढ़ती है वो बार बार पढ़ती रहती है आप लेजर का अप्रेशन कराते हैं लिथो टिप्सी कराते हैं ओपन अप्रेशन कराते हैं लेकिन पथरी बनना बन नहीं होती है और आज कल का लाइफ स्टाइल ऐसा है कि आप बार बार यूरीन पास करने नहीं जा पाते हैं और सेडिमेंट्स का कंसंट्रेशन, और क्लेट कार्बोनेट और यूरीक ऐसिक का कंसंट्रेशन आपकी उरीन में बढ़ जाता है और तभी आपके या पत्री बन जाती है आज हम आपको बताएंगे कुछ दवाएं जो आपको इस समस्या से निजात दिलाने में, गुर्दे के दर्ष से पेन में, आपको आराम देने में और सबसे इंपॉर्टेंट पत्री को गुर्दे से एक्सपेल करने में मदद करेंगे नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना उमियोपैथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे किड्नी स्टोन की किड्नी स्टोन यानि की रीनल कैलकुलाई यानि की नेफ्रोलिथियोसिस यहाँ एक ऐसी कामन समस्या है जो आजकल बहुत ज़्यादा पाई जाती है वक्त के काम के कारण हम लोग यूरीन को प्रोपरली पास नहीं कर पाते हैं तो जो इसके पार्टिकल्स होते हैं, मालिक्यूल्स होते हैं वापस में स्टिक करके पत्री यानि की कैलकुलाई बना देते हैं तो यह बहुत कॉमन समस्या साथियों लेकिन होमियोपैथी में इसका बहुत अच्छा इलाज है आज हम आपको बताएंगे कुछ कारगर होमियोपैथिक दवाएं सबसे पहले साथियों यह जान लेते हैं कि आखिर यह रीनल कैलकुली होता क्या है रीनल कैलकुली यानि किड्नी स्टोन आपके गुर्दे में के अंदर जब पत्री बनती है उस पत्री को रीनल कैलकुली कहते है और यहाँ बहुत कॉमन है यहाँ पेंफुल होती है तकलीफ देती है सिम्टम्स की बात कर लेते हैं साथियों जब गुर्दे में पत्री होती है रीनल कैलकुली किड्नी स्टोन होता है तो आपकी पीठ में नीचे की तरफ बहुत तेज दर्द होता है और वो दर्द आगे यूरेट्रा की तरफ रेडियेट करता है यहाँ एक पहचान होती है कि गुर्दे में शायद पत्री हो गई दूसरा पिशाब कभी कभी रुख के आती है पिशाब में जलन होती है पिशाब का रंग बदल जाता है अगर पत्री ऑउक्जिलेट की है तो थोड़ा वो आपके यूरेटर को टीर करती है तो बलड भी यूरीन में आ जाता है रेड सेडिमेंट आ जाता है इस तरह तमाम सिंटम होते हैं बात कर लेते हैं कारणों की गुर्दे में पत्री का कारण साथियों हम लोगों का बराबर यूरीन पास करने ना जाना होता है वक्त की दोड में हम लोग वापस हर बार यूरीन नहीं पास कर पाते और जो ये calcium oxalate और uric acid होता है इनका concentration यूरीन में बढ़ता रहता है जब इनका concentration यानि घरत यूरीन में बढ़ता रहता है तो ये आपस में molecules combine हो जाते हैं और यही पत्त्री की शकर ले लेते हैं जो आपको तक्लीप देते हैं लेकिन साथियों समझ से आये तो समधान है हम आपको बताएंगे रिनल कैलकुली यानि किड्नी स्टोन को निकालने की कुछ कारगर होमियोपेथिक दवाएं दवाएं साथियों कारगर हैं लेकिन कोई भी दवा बिना कुसल चिकिस सक से पूछे मत लीजेगा क्योंकि तमाम प्रकार की गुर्दे में पत्त्री होती हैं उसके तमाम साइजेज होते हैं तो ये डॉक्टर ही आपको बेस्ट बताएगा कि क्या आपके लिए सुटेबल है क्या नहीं चलते हैं साथियों सफर पे आपको बताते हैं किड्नी स्टोन को खत्म करने कि कुछ कारगर होमियोपेथिक दवाएं नमबर एक दवासाथियों जो हम लोग अपने क्लीनिक पे बहुत यूज करते हैं और सकस्एस्फ़ली यूज करते हैं कारगर तोर पे यूज करते हैं और निश्चित रूप से यूज करते हैं और निश्चित रूप से उससे पत्त्री 99% केस में निकलती है वहाँ लाइको पोडियम क्लवेटम अगर किसी के गुर्दे में पत्री है वो 11-12 mm तक की है 10 mm तक की है तो लाइको CM यहनी एक लाग पावर की एक खुराक हफते में आप देते रहे हैं एक हफता नहीं, दो हफता नहीं, तीन हफता नहीं, चार हफता 5 हफता, 6 हफता यह नहीं मैं कह सकता कब लेकिन जल्दी से जल्दी आपकी पत्री गुर्दे से निकल जाएगी ऐसा मैंने नीजी तजुर्वे में देखा है तो आप लाइको पोडियम क्लवेटम का सफल इस्तमाल कर सकते हैं किड्नी स्टोन यानि गुर्दे की पत्री यानि रीनल कैलकुली यानि नेफ्रोलेथियासिस को खतम करने के लिए एक इस्तितियाती साथियों मरीज को गुर्दे में पत्री है और उसका दर्द उनके टेस्टिकल्स तक जा रहा है अगर यह एस्तिती हो कि रेडियेट कर रहा हो पेन टेस्टिकल्स तक तो उसको ठीक करने के हुमोपैथी में बहुत अच्छी दवा है और पत्री गुर्दे से निकालने की सिम्टम के होने पर बहुत अच्छी दवा है कॉस्टिकम हैनिमनाई आप कॉस्टिकम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बाल ले सकते हैं यहाँ दवा पत्री भी निकालेगी आपके जो पेन रेडियेट हो रहा उसको भी खतम करेगी और आपको बेतर स्वास्त में लाएगी एक साथियों जो बहुत चर्चित दवा है रिनल कलकुली को खतम करने के और बहुत इस्तमाल होती और हम लोग भी देते हैं क्लीनिक पर वहाँ बर्बिरिस वल्गेरिस जब आपके गुर्दे में दर्द उठे पीछे और पत्री होने के कारण वहाँ दर्द यूरेटर में पिशाब की नली में आगे रेडियेट करें खासतोर से बाई तरफ तो उस इस्तिती को ठीक करने के और इस्तिती में पत्री को गुर्दे से निकालने की बहुत अच्छी दवा है बर्बिरिस वल्गेरिस बर्बिरिस वल्गेरिस का मदटींचर बीजबून सुभा साम आप आधे कप पानी में ले सकते हैं यहाँ दवा काफी बेतर स्वास्तलाब देती है एक इस्तिती आती साथियों पत्थरी गुर्दे से गई और पिशाब की थैली में फस गई अगर यह इस्तिती हो साथियों तो उस इस्तिती में यूरिनरी ब्लैडर से पत्थरी को निकालने की बहुत अच्छी दवा है मेडोरिनम आप मेडोरिनम दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहां दबा आपकी यूरिनरी ब्लैडर से पत्थरी को एक्सपेल करेगी और आपको जो पेन हो रहा है पत्थरी फसने से उसमें रहात देगी और आपकी समस्या का समधान करेगी एक बात आती है साथियों पत्री बड़ी है और हम सब चाहते हैं पत्री बिना तकलीफ के निकले पत्री का साइज छोटा होगा गुर्दे की तो वो कम तकलीफ या बिना तकलीफ के निकल जाएगी ऐसे में रोल आता है साथियों हाइटेंजिया का हाइड्रेंजिया वहा दबा है जो इस्टोन बुलकर के रूप में होमियोपेथी की जानी जाती है यानि पत्री को तोड़ने में यहां मदद करती है अगर किसी के बड़ी पत्री है यानि 8 mm से जादा है जो हम लोग का युरेटर का डायमीटर होता है पेशाप की नली का वो 5 mm होता है 5-6 mm तो 5 mm से जादा की पत्री है तो उसको तोड़ देना अच्छा है और हाइड्रेंजिया उसके लिए बहुत मुफीत दबा है आप हाइड्रेंजिया का 10 बून सुबा शाम बर्बिरिस वल्गिरिस के साथ ही मिलाके मरीज को दे सकते हैं हाइड्रेंजिया आपके पत्री का साइज छोटा करने यानि पत्री को तोड़ने में मदद करेगी और जब पत्री छोटी होगी तो वहाँ सानी से बाहर निकलेगी एक इस्तिती आती है साथियों किसी एक गुर्दे में पत्री है और जब वहाँ पत्री नीचे खिसकती है तो बहुत तेज क्रैंपी दर्द उड़ता है तो अगर वहाँ इस्तिती हो कि जब आपको कैलकुली मूफ कर रहा हो आपको लग रहा हो कि अब दर्ख पीछे से आगे की तरफ आ रहा हो पत्थरी हमारी मूफ कर रही है और आपके बहुत तेट पेन उठ रहा है तो इसको ठीक करने की हुम्म पैती में बहुत अच्छी दव दायस्कोरिया विलोसा आप दायस्कोरिया 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ तब आपके क्रैंपी बेन को खतम करेगी और पत्थरी निकालने में भी हिल्प करेगी पत्थरी है साथियों गुर्दे में तो बहुत संभाबना है कि पेशाब में जलन भी होगी है तो अगर किसी साथि के पत्थरी हो गुर्दे में और उनके पेशाब में जलिन यानि यूरिनेशन बढ़निंग हो रहा हो तो उसको ठीक करने के हुमियोपर्थी में बहुत अच्छी दवा है केंठारिस आप केंठारिस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहां दवा आपकी पेशाब की जलन को खतम करेगी यूटी आई को खतम करेगी और पत्थरी को भी निकालने में आपकी मदद करेगी एक साथियों सवाल सबके मन में रहता है कि हमारे गुर्दे में बार-बार पत्थरी पढ़ रही है अब हम ऐसा क्य पत्थरी ना पड़े तो उसस्थिति में साथियों हमयोपैथी में बहुत अच्छी दवा आती नैट्रम फॉस अगर किसी के रिकरेंट कैलकुली हो रहा है गुर्दे में तो उसको रोकने की बहुत अच्छी दवा हमयोपैथी में नैट्रम फॉस आप 6x पावर में 4 टैब प्रेट शाम गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, यहाँ आपके गुर्दे में recurrent calcule, बार-बार पत्थरी बनने को रोकती है, और आपको स्वास्तलाब देती है, एक इस्थिति आती है साथियों, किसी के गुर्दे में पत्थरी हो, किड्नी में स्टोन हो, और उनको जब पेशाब वो कर चुकते हो, तो आखरी जो portion पेशाब पास करने का होता हो, उस समय बहुत दर्द होता हो, जलन होती हो, तो अगर सिंटम्स आपके एग्रेवेट करते हो, जब आप यूरीन पास कर चुके होते हैं, या पास करके अब खत्म होने की स्थिति में होती है, यूर करने के दौरान और उसके खत्म होने के दौरान आपके पेशाब में जलन होती है, तो आप सरसा परिलाग का इस्तमाल कर गुर्दे की पत्थि निकाल सकते हैं, एक स्थिति आती हो साथियों, मरीज को गुर्दे में पत्थि हो और उनको बहुत थिक यूरीन हो रही हो, तो दो दो बूंद आप ले सकते हैं, यहाँ जिसको गुर्दे में तकलीफ है पत्थरी है, उनके गुर्दे को भी लाब देगी, यूरीन को भी एक स्पेल करेगी, यूरीन को थिन भी करेगी, एक स्थिति आती है साथियों किसी को गुर्दे में पत्थरी है और उनको वामिट महसूस हो रही है नौजिया हो रहा वामिटिंग हो रही तो अगर वामिटिंग महसूस हो रही हो गुर्दे में पत्री है तो उसे स्थिति को ठीक करने के हुमियोपैती में दो बहुत कारगर दवा है पहली दवा है और दूस्ती दवा है टेवैकम और दूस्तिति में बहुत वर्मिटिंग महसूस हो रही हो एक इस्थिती आती है साती हो किसी का यूरिक आसिड बढ़ा और उनके गुर्दे में पत्थ्री बार बार पढ़ रही हो तो इस इस्थिती को ठीक करने की हुम्यों पैट्री में बहुत अच्छी दवा है कैलकेरिया कार्बोनिकम आप कैलकेरिया कार्ब 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं इस दवा से मरीज का यूरिक आसिड भी कंट्रोल होगा और पत्थ्री भी गुर्दे की निकलेगी कैलकेरिया कार्ब के साथ यो दो तीन और सिम्टम है जो इंपार्टेंट है नोटीस करने पड़ते हैं पहला है इसका मरीज फियर फैट और फ्लैबी होता है दूसरा है इस मरीज के जो कैलकेरिया कार्ब का पेशेंट है उसके सर से पसीना बहुत आता है उनको सरदी बहुत लगती और मीठा खाना उनको पसंद होता है यहाँ कुछ सिम्टम है जो केलकेरियाकार को इंडिकेट करते हैं यूरी कैसिन बढ़ने के केस में पत्थरी निकालने की मदद के लिए गुर्दे की एक इस्थिति आती है साथी हो अगर यहाँ इस्थिति हो कि आपके गुर्दे में पत्थरी हो और उसका दर्द आपकी जांगों तक आ रहा हो तो उस्थिति को ठीक करने की हुमियों पैथि में बहुत अच्छी दवा है परेरा ब्रावा आप परेरा ब्रावा का मदद हिंचर बीज मून सुबा सामूस इस्थिति में ले सकते हैं कि जब पत्थरी आपके गुर्दे में हो रीनल कैलकुली हो, किड्नी स्टोन हो और वहाँ दर्द आपकी जांगों तक आ रहा हो पिशाब में सेडिमेंटेशन आ रहा हो और पेनफुल हो उस इस्थिति में परेरा ब्रावा बहुत अच्छी दवा है इसका मदद हिंचर आपको लाब देगा आपका जो गुर्दे से यानि किड्नी से थाइस तक पे इन्रेडियेट हो रहा उसको खतम करेगा और आपकी पत्री को भी निकाले में हेल्प करेगा एक इस्थिति आती है साथियों कि यूरीन में जो इंटा होता है जिसे मकान बनता वो इंटे का जो लाल रंग होता है उस तरह का सेडिमेंट यूरीन में आता है तो अगर यह स्थितियों सातियों तो इसको ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत अच्छी दवा है चिनिनम सल्फ आप चिनिनम सल्फ 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार हर उस व्यक्ति को दे सकते हैं इसको गुर्दे में पत्थरी है और जो इंट यानि इंटा जो होता है उस रंग का जो डार्क रेड रस्टी कलर का रेड होता है और इंजिस रेड उस रंग का सेडिमेंट आ रहा है उस स्थिती में यहाँ दवा आपको चिनिनम सलफलाब देगी और आपकी पत्थरी को भी निकालेगी और आपके सेडिमेंटेशन को भी रोकेगी ये साथियों कुछ दवाएं थी हुम्योपर्थी में गुर्दे की पत्थरी को निकालनेगी दवाएं साथियों कारगर हैं लेकिन आप निविदन करेंगे कोई भी दवा को सल्ची की सक्से पूछ के ही लीजेगा हर दवा के अपने एफेक्ट्स और कुछ माईनों में साइड एफेक्ट्स भी हो सकते हैं मन में कोई क्वरी हो तो वाट्सेप करिएगा हमारे वाट्सेप नमबर पर प्रयास करेंगे आपकी बात का जवाब दे निविदन करेंगे साथियों अगर यहाँ वीडियो आपको समाच के परिपेक्ष में उप्योगी लगा हो तो वीडियो को शेर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आईकन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथियों इती देर हमारे साथ रहने के लिए अपना आसिरवाद देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हुआत अपना आसिरवाद, आसिरवाद आसिरवाद 12 में, अपना आसिरवाद देना आसिर आसिरवाद।